ओके दा PQL season 11 player auction has been officially announced by the Masal Sports Pro Kabaddi season 11 का auction कब होगा तो independence के दिन होने वाला है Pro Kabaddi season 11 का auction जितने भी official announcements हुए है auction के regarding फटफट आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा जैसे के मैंने आपको Masal Sports अभी कहा तो जो agreement था वो आप कह सकतू कि नहीं टूटा है बिल्कुल सही है और भी बात करने वाले बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते है शुरुआत करते हैं auction date के साथ तो 15 और 16 August को होने वाला है PQL 11 का player auction दो दिन का होगा पहले दिन Independence Day और 16 August Friday को होगा और कहां पे होगा Pro Kabaddi का auction मुंबई में ही होने वाला है तो Independence Day यहाँ पे Organizers ने decide किया है 10 साल complete हो जाएगा कल के दिन और 11 साल के अंडर कर जाएगे यहाँ अच्छा date यहाँ पे इन्होंने चुरा है पर्स की बात करते हैं कितना पर्स होने वाला है ज़्यादा उमीदे थी कि पर्स यहाँ पे increase किया जाएगा लेकिन पर्स के रिगार्डिंग ऐसा कुछ बात नहीं किया है तो आप कह सकते हो कि पर्स उतना ही रहने वाला है 5 करोड सभी टीमों के पास होगा Retention Policy भी शॉकिंगली नहीं बात किया गया आर्टिकल में Retention के बारे में कुछ भी डिसकस नहीं हुआ है आप कह सकते हो कि Retention सेम होगा जैसे पिछले सीजन में हुआ था इस पर एक डीटेल वीडियो आज में डानले का सोच रहा हूँ जिसमें Retain Player का बनाउंस हो सकता है जो लिस्ट है और क्या policy होने वाला है उस पर डीटेल में बात करेगे आपने टेलिग्राम चैनल को जोइन नहीं किया तो फर्टफट जोइन कर लो बहुत पहली अनाउंस हो गया था वो मैंने आपको टेलिग्राम पे पोस्ट टाल के बता दिया था अब भी डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स आएगे विकॉस ओक्षन को 20 या फिर उसे कम दिन का समय है तो रीटेन लिस्ट, री कैटेगराइज लिस्ट बहुत कुछ आना अभी बाकी है तो डेली कुछ ना कुछ अपडेट्स आएगे तो जोइन नहीं किया तो दो तरीके है आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जोइन कर सकते हो या फिर टिलिग्राम पे एड़ रेट्स पोर्ट सुनिफ 7 सर्च करके जोइन कर सकते हो दोनों ही मैटर्ड आपके स्क्रीन पे अभी शो हो रहा होगा उस तरीके से आप वटफट जोइन कर सकते हो अब प्रो कबड़ी ने नया लोगो अनाउंस कर दिया है सीजन 11 के लिए सबसे पहले आक्षन लोगो की बात करते है तो आप देख सकते हो यह होने वाला है आक्षन का लोगो P.K.L. 11 के लिए एन लीक के दोरान यह लोगो होने वाला है थोड़ा सा नया है एंड जो प्रो का बड़ी लिखा हुआ आता था अब आपको PKL देखने को मिल जाएगा और आप कहा सकते हो कि सिमिलर लोगो है बस वो 10 वाला साइन तब वो हट चुका है कैसा आपको लगा लोगो कॉमेंट का के जरू बताएगा एंड अभी फिलाल यही अपडेट्स आयते चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे डेली अब वीडियोज आने लगेगे एंड टेलीग्राम चैनल को भी जोइन कर लिजिए चोटे से चोटे अपडेट्स सबसे पहले आपको वहां पे भी देखने को मिल जाएगा मिलते अब एक नई वीडियो के साथ ठ हैंक्स वर वाचिंग